नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। Indian Space Research Organisation यानी ISRO ने दिवाली से पहले ही रॉकेट लॉन्च कर दिया है। उसने अपने P S L V C four nine rocket के जरिए रडार इमेजिंग सैटेलाइट लॉन्च किया है, जिसका नाम है EOS-01। इसके साथ ही नौ विदेशी सैटेलाइट्स भी भेजे गए हैं। तीन बज के दो मिनट पर लॉन्चिंग होनी थी, लेकिन दस मिनट देरी से ये लॉन्चिंग हुई। ले लॉन्चिंग सफल रही। इसे बहुत बड़ी सफलता इस नज़रिए से माना जा रहा है क्योंकि कोरोना काल में ये पहली लॉन्चिंग है। इस साल ISRO से की गई पहली लॉन्चिंग थी। हालांकि इसी साल सत्रह जनवरी को ISRO का जी सेट सैटेलाइट भी लॉन्च किया गया था, लेकिन वो फ्रेंच गुइना से हुआ था। ISRO के चेयरमैन डॉक्टर के सिवन कह रहे हैं कि ये सफल लॉन्चिंग पर वैज्ञानिकों से कहा कि दिवाली से पहले ही आपने रॉकेट लॉन्च कर दिया, जश्न काम करता है। रडार इमेजिंग सैटेलाइट का सिंथेटिक अपर्चर रडार बादलों के पार भी देख सकता है। यह दिन रात और हर मौसम में फोटो ले सकता है। इसके जरिए मिलिट्री सर्विलांस यानी आसमान से देश की सीमाओं पर नजर रखने में मदद मिलेगी। साथ ही एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री, मिट्टी की नमी पता करने और डिजास्टर मैनेजमेंट में भी सपोर्ट करेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ISRO और देश के वैज्ञानिकों को इसके लिए बहुत बधाई दी है कि आपने रिकॉर्ड समय में और सफलता के साथ इसकी लॉन्चिंग की। लॉन्चिंग के साथ ISRO के विदेशी सैटेलाइट भेजने का आंकड़ा तीन सौ अट्ठाईस हो गया है। ये ISRO का इक्यावनवा मिशन था। ISRO ने अपनी वेबसाइट, यूट्यूब चैनल, फेसबुक और ट्विटर पेज पर लाइव टेलीकास्ट भी किया। Vikram Sarabhai space research centre के डायरेक्टर एस सोमनाथ के मुताबिक P S L V C four nine के बाद दिसंबर में P S L V C fifty launch करने की योजना है। एक लॉन्च के बाद दूसरे के लिए तैयारी करने में करीब तीस दिन का वक्त लगता है। तो भारत की बहुत बड़ी सफलता, कोरोना काल में मिली ये सफलता, वैज्ञानिकों को ढेरों बधाई। तो आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए इन खबर। Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना।